तो आज की वीडियो में स्टार्ट करेंगे four point starter, जो हमारी डीसी मोटर को चलाने के लिए प्रयोग किया जाता है। अगर डीसी मोटर को हम चलाने के लिए four point starter का यूज़ कर रहे हैं तो इससे पहले हमने कौन से स्टार्टर यूज किए थे? टू पॉइंट और थ्री पॉइंट। जब हमारे पास टू पॉइंट और थ्री point starter थे तो हमने four point starter यहाँ पर क्यों बनाया? सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है। तो इस चीज़ को हम समझते हैं। अभी पहले देखते हैं कि four point starter को हम क्यों यूज़ करते हैं और कौन सी मोटर में इसको यूज़ करते हैं। तो four point starter का हम यूज डीसी शंट मोटर और कंपाउंड मोटर दोनों मोटर को हम इसको यूज कर सकते हैं चलाने के लिए। डीसी शंट मोटर जो हमारी होती है उसको भी हम four point starter से चला सकते हैं, और जो हमारी कंपाउंड मोटर होती है उसको भी हम four point starter से चला सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ये four point starter रखा है। अब four point starter की पहचान क्या होती है, इसके चार पॉइंट निकले हुए होते हैं जो स्टार्टर में हमको दिखाया गया है। तो इन स्टार्टरों का प्रयोग हम मोटरों में इसलिए करते हैं क्योंकि सबसे पहले देखो जो उनका क्या है गति परिवर्तन वहाँ पर क्या होता है हमारा अधिक होता है, यानी कि जो हमारी स्पीड है कभी ज़्यादा कभी कम होती है, इसलिए हमें स्टार्टर की आवश्यकता पड़ती है। और दूसरा सबसे मेन पॉइंट ये होता है कि जो हमारी ये मोटरें होती है स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा करंट लेती है, तो स्टार्टिंग करंट को बचाने के लिए हम क्या करते हैं, स्टार्टर का प्रयोग करते हैं। अब अगर हमारी मोटर अधिक करंट लेगी तो उसके कारण क्या होता है, हमारा लाइनों में काफ़ी वोल्टेज ड्रॉप होता है, जिसके कारण हमारी वोल्टेज डिम हो जाती है और डिम होने से हमारी अदर मशीनें भी क्या होती है, बंद होती है। तो इससे हमारा ब्रेकडाउन काफ़ी बढ़ जाता है और ब्रेकडाउन से बचने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, स्टार्टर का प्रयोग करते हैं। अब ब्रेकडाउन होता क्या है, देखिए ब्रेकडाउन ये होता है अगर एक वर्कशॉप में हमारे या किसी प्लांट में कंपनी में बहुत सारे वर्कर मशीनों में काम कर रहे हैं, जैसा कि यहाँ पर दिखा रखा है आपको, ये बहुत सारी मशीनें हमारी वर्कशॉप में लगी है यहाँ से इस प्रकार। अगर इसी प्रकार मशीनें सारी चल रही है, अगर हम बगैर स्टार्टर के मशीन को यूज करते हैं तो होगा क्या, अगर हम एक मशीन को स्टार्ट करेंगे तो वोल्टेज को क्या करेगा, वो ड्रॉप करेगा, जिसके कारण हमारे अन्य मशीनें वोल्टेज कम होने के कारण क्या हो जाएंगी, ऑफ हो जाएंगी। तो इससे ब्रेकडाउन काफ़ी बढ़ जाता है। इस ब्रेकडाउन से बचने के लिए हम क्या करते हैं, स्टार्टर का प्रयोग करते हैं। इसमें जो हमारी मोटर स्टार्टिंग में ज़्यादा करंट लेती है उसे हम कम करने की कोशिश करते हैं, और यहाँ पर हमारी आर्मेचर रेजिस्टेंस के कारण ही हमारी जो मोटरें होती है वो अधिक करंट लेती है। जो हमारी डीसी मोटरें होती हैं, कंपाउंड मोटर या सीरीज या शंट, ठीक है, तो इनमें सब में आर्मेचर वाइंडिंग होती है। अब आर्मेचर वाइंडिंग जो होती है इसका रेजिस्टेंस क्या होता है, बहुत कम होता है। अगर रेजिस्टेंस बहुत कम होगा तो करंट क्या होगा, इसमें बहुत ज़्यादा फ्लो होगा। तो इसी करंट से हम बचाने के लिए क्या प्रयोग करेंगे, यहाँ पर स्टार्टर प्रयोग करेंगे। अब आर्मेचर का रेजिस्टेंस देखो बहुत कम होता है, जिसके कारण इसमें करंट क्या होती है, बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्लो होती है। तो इस करंट को हमें रोकना होता है, इसके लिए हम क्या बनाते हैं, स्टार्टर बनाते हैं। तो आज हम पहले यहाँ पर four point starter का circuit diagram को समझेंगे, फिर इसके हम एक एक पार्ट को खोलेंगे और फिर दोबारा क्या करेंगे, एक नए स्टार्टर को बना के अपनी कंपाउंड मोटर को चलाएंगे। ठीक है, इसके बाद क्या करेंगे, हम अपने कंपाउंड मोटर को यहाँ पर चलाएंगे four point starter की सहायता से। तो ये हमारा four point starter दिखाया गया है। अब यहाँ पर देखो जो हमारी पॉइंटों की संख्या है वो चार है। एक पॉइंट हमारा ये हो गया, दूसरा ये, तीसरा ये और चौथा ये। उसी प्रकार इस स्टार्टर में भी देखो हमारे चार पॉइंट निकले हुए हैं। पहला पॉइंट ये है, उसके बाद ये सेकंड, उसके बाद ये थर्ड और ये फोर्थ। जितने पॉइंट बाहर निकले होते हैं उसे हम उसी प्रकार से उसका नाम रख देते हैं। तो यहाँ पर हमारे चार पॉइंट निकले हुए हैं, इसको हम क्या बोलेंगे?
Point starter.
हाँ, तो इसको four point starter. सबसे पहले हम circuit diagram को समझेंगे। तो इस पर हम क्या करते हैं, देखो इस जो पॉजिटिव और नेगेटिव दो इसमें सप्लाई, क्योंकि देखिए डीसी में दो पॉइंट होते हैं, एक पॉजिटिव होता है और एक नेगेटिव होता है। और इस प्रकार यहाँ पर एमसीबी का प्रयोग किया गया है। डीसी सप्लाई में हमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों में ही एमसीबी लगाने की क्या पड़ती है, आवश्यकता पड़ती है। जबकि हम एसी में क्या करते हैं, केवल फेज वायर में ही एमसीबी का प्रयोग करते हैं। और यहाँ पर हम क्या करते हैं, देखो पॉजिटिव वायर और नेगेटिव वायर दोनों में ही हम एमसीबी का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर हम एमसीबी के इस आउटपुट से कनेक्शन करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक वायर कनेक्ट करेंगे और इस वायर को हमें कहाँ कनेक्ट करना होता है, ओएलसी के साथ। ओएलसी हमारी कॉयल है, इसका पूरा नाम होता है ओवरलोड कॉयल। ये हमें ओवर करंट से यहाँ पर क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है हमारे मोटर को। तो इस ओवरलोड रिले में क्या होगा, देखो इसको आप रिले भी बोल सकते हो या फिर इसको ओवरलोड कॉयल भी हम बोल सकते हैं। इसमें इस प्रकार की वाइंडिंग, तो वाइंडिंग करने के लिए यहाँ पर हम कॉपर वायर का यूज करते हैं और ये हमारा इसकी कोर है जिस पर हमने क्या कर रखी है, वाइंडिंग कर रखी है। तो ये तो जो हमारा ओएलसी का जो आउटपुट वाला वायर होता है इसे हम कनेक्ट करते हैं यहाँ पर कनेक्टिंग आर्म के साथ। तो यहाँ पर हमको दो चीज़ दिखा रखी है, ये हमारी कनेक्टिंग आर्म हो गई, ये हमारी स्प्रिंग लगी होती है जिसको हम स्पायरल स्प्रिंग कहते हैं। तो यहाँ पर स्पायरल स्प्रिंग का काम होता है जो ये कनेक्टिंग आर्म है इसे अपनी पुरानी कंडीशन में वापस लाना। ठीक है, अगर मैं इस कनेक्टिंग आर्म को इस पॉइंट में रख दूं और सप्लाई हमारी ऑफ हो जाती है तो उस कंडीशन में इसको वापस लाने का काम कौन करता है, स्पायरल स्प्रिंग। और इस प्रकार इसमें ये हमने स्टड बना रखे हैं। यहाँ पर स्टडों की संख्या हमने सात ले रखी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। जो हमारे छोटे छोटे टुकड़े टाइप के दिखाई दे रहे हैं ये हमारे स्टड होते हैं और इन स्टडों को हम कॉपर का बनाते हैं। ठीक है, यानी कि तांबे का बनाएंगे। तो यहाँ पर देखो ये ऑफ कंडीशन में अभी हमारा सर्किट है। ऑफ कंडीशन में क्या होता है, ये कनेक्टिंग आर्म हमारा पहले वाले स्टड में रहेगा और यहाँ पर देखो इनका कोई कनेक्शन आगे नहीं है। तो यहाँ पर होता क्या है कि सप्लाई हमारी आगे नहीं बढ़ेगी। फिर यहाँ पर देखिए उसके बाद ये हमारे सेकंड नंबर का स्टड है, ये थर्ड स्टड है, ये फोर फाइव सिक्स और ये सेवन। तो इस प्रकार इन स्टडों में हम क्या करते हैं, इस प्रकार से रेजिस्टेंसों को एक सीरीज में कनेक्ट करते हैं। देखिए सारे रेजिस्टेंस हमने कैसे कनेक्ट कर दिए इसमें, सीरीज में। अब सीरीज में कनेक्ट करने के लिए क्या करना पड़ता है, पहले वाले रेजिस्टेंस का दूसरा सिरा दूसरे वाले रेजिस्टेंस के पहले सिरे से जोड़ते हैं। इसी प्रकार दूसरे वाले का दूसरा सिरा तीसरे वाले के पहले सिरे के साथ जोड़ते हैं। तो इसी प्रकार हमने सारे रेजिस्टेंस यहाँ पर क्या कर दिए हैं, कनेक्ट कर दिए हैं। कहाँ तक, अपने ऑन वाले स्टड के साथ तक। फिर उसके बाद देखिए जो हमारा लास्ट वाले स्टड का जो आउटपुट रहेगा इसे हम कनेक्ट करेंगे आर्मेचर वाइंडिंग के सीरीज में। तो आर्मेचर वाइंडिंग के सीरीज में कनेक्ट करने के बाद इस सप्लाई को हम यहाँ से नेगेटिव वायर से कनेक्ट कर देंगे। और इस प्रकार देखिए दो प्रकार की हमारी यहाँ पर, तो यहाँ पर हमारे दो प्रकार के कंपाउंड मोटर होते हैं, एक होता है शॉर्ट शंट, एक होता है लॉन्ग शंट। तो हमने यहाँ पर ये लॉन्ग शंट कंपाउंड मोटर को बना रखा है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, देखो जो इसकी आर्मेचर वाइंडिंग के सीरीज में ही हम कौन सी वाइंडिंग करते हैं, फील्ड सीरीज वाइंडिंग को। तो आर्मेचर के सीरीज में हमें कौन सी वाइंडिंग जोड़नी होती है, फील्ड सीरीज वाइंडिंग को। और जो हमारी शंट वाइंडिंग होती है उसके ये दोनों कैसे होते हैं, समांतर क्रम में होते हैं। इस प्रकार से जोड़ने के बाद हम देखेंगे कि लॉन्ग शंट और शॉर्ट शंट मोटर कैसी होती है। देखो ये हमारी लॉन्ग शंट डीसी मोटर है। इसमें क्या होता है, जो हमारी सीरीज वाइंडिंग होती है आर्मेचर वाइंडिंग के सीरीज में कनेक्ट की जाती है और फील्ड वाइंडिंग को हम दोनों के पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, यानी कि समांतर में कनेक्ट करते हैं। अब जो हमारी शॉर्ट शंट होती है उसमें क्या करना होता है, जो हमारी आर्मेचर वाइंडिंग होती है और फील्ड वाइंडिंग होती है इन दोनों को एक दूसरे के समांतर कनेक्ट करते हैं और जो हमारा फील्ड सीरीज वाइंडिंग होती है इसे हम कनेक्ट करते हैं कैसे, इन दोनों के सीरीज में। तो इसके बाद जो हमारी शॉर्ट शंट डीसी मोटर होती है यहाँ पर हम आर्मेचर वाइंडिंग को और शंट फील्ड वाइंडिंग को एक दूसरे के पैरेलल में कनेक्ट करेंगे और जो हमारी सीरीज वाइंडिंग होती है उसे इन दोनों के कैसे कनेक्ट करना होता है, सीरीज में। तो इसीलिए इसे हम बोलते हैं शॉर्ट शंट डीसी मोटर। तो यहाँ पर हमने सर्किट डायग्राम में भी लॉन्ग शंट बना रखा है। तो लॉन्ग शंट की कंडीशन में देखिए ये कहाँ पर रहेगा, यहाँ पर इस कंडीशन में रहेगा आर्मेचर की सीरीज में। अगर इसे हम शॉर्ट शंट मोटर कनेक्ट करेंगे तो हमारी आर्मेचर वाइंडिंग के बाद जो ये सीरीज फील्ड वाइंडिंग लगी है इसको हम यहाँ पर कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो हमारी इस पॉइंट पे कौन सा कनेक्शन आ जाएगा, सीरीज फील्ड वाइंडिंग का कनेक्शन आ जाएगा। तो इतना कनेक्शन कंप्लीट होने के बाद हम दूसरा पॉइंट लेते हैं। देखिए स्टैंड नंबर सेकंड से हम एक वायर का लूप निकालते हैं और इस वायर को इस प्रकार लूपिंग करते हुए सीधे हमें इसे एनवीसी में कनेक्ट करना होता है। एनवीसी के इनपुट में इस वायर को हम कनेक्ट कर देंगे और जो एनवीसी कॉयल का, देखो एनवीसी का पूरा नाम होता है नो वोल्ट कॉयल।
तो एनवीसी का पूरा नाम जैसे कि होता है नो वोल्टेज कॉयल। इसका नाम नो वोल्टेज कॉयल क्यों पड़ा, पहले हम ये देखते हैं। देखो, नो वोल्ट कॉयल का मतलब होता है जब तक इसमें वोल्टेज नहीं होगी तब तक ये कोई कार्य नहीं करेगा। जब इसको हम वोल्टेज देंगे तभी ये क्या करेगा, काम करेगा। तो एनवीसी लगाने का सबसे बड़ा फायदा यहाँ पर यह होता है तो जब इस पर सप्लाई चली जाती है तो उस कंडीशन में काम नहीं करेगा, इसीलिए इसका नाम रख दिया गया है नो वोल्टेज कॉयल। अब नो एनवीसी का यह पूरा काम होता है, एनवीसी का यहाँ पर काम क्या होता है, इस कनेक्टिंग आर्म को होल्ड करना। अगर जैसी हमारे यहाँ पर वोल्टेज चली जाती है तो ये कनेक्टिंग आर्म को छोड़ देता है, उस कंडीशन में कनेक्टिंग आर्म हमारी ऑफ कंडीशन में चले जाएगा। अगर किसी कारणवश उसके बाद इस मशीन का ऑपरेटर अगर कहीं चले जाता है, सप्लाई उस कंडीशन में आ जाती है, तो हमारी मोटर स्वयं ही चालू नहीं होगी, जिसके कारण फायदा हमें क्या है और नुकसान क्या है। देखिए, फायदा हमें ये है कि हमारी मोटर तब तक चलेगी नहीं जब तक उसको ऑपरेटर दोबारा ऑन नहीं करेगा, और यही हमारा एक मोटर के लिए सबसे बड़ी क्या है, सेफ्टी होती है। क्लियर हो गया। अब देखिए, जो ये हमारा एनवीसी का ये आउटपुट पॉइंट है, इसे हम कनेक्ट करते हैं देखो एक रेजिस्टेंस के द्वारा। तो ये हमने एक रेजिस्टेंस यूज किया है, जो रेजिस्टेंस का नाम क्या है, प्रोटेक्टिव रेजिस्टेंस। ये रेजिस्टेंस क्या करता है, हमारी एनवीसी की सेफ्टी करता है, और ये हमारा थ्री point starter में नहीं पाया जाता है। ठीक है, ये केवल four point starter में ही हम इसको लगाते हैं। और देखिए, इसको लगाते क्यों है हमने four point starter में और थ्री point starter में हमने ये क्यों नहीं लगाया। जो हमारी थ्री point starter होता है उस पर हमारा ये एनवीसी जो होता है वो इस फील्ड वाइंडिंग के सीरीज में कनेक्टेड होता है। ठीक है, मतलब मेरे कहने का मतलब यहाँ पर ये है, जो ये आउटपुट वायर निकली है थ्री point starter में, उसमें क्या करते हैं हम इस एनवीसी के इस आउटपुट को सीधे इस फील्ड वाइंडिंग से कनेक्ट करते हैं। तो वहाँ पर क्या होता है, केवल तीन पॉइंट निकलते हैं, मगर वहाँ पर एक कमी हो जाती है। कमी क्या होती है, जो ये हमारा एनवीसी है इसका मैग्नेट जो है वो अच्छी प्रकार से बन नहीं पाता है। अगर इसमें मैग्नेट अच्छी प्रकार से नहीं बनेगा तो हमारा एक कनेक्टिंग आर्म को अच्छी प्रकार से होल्ड नहीं कर पाता है। उस कंडीशन में इसको छोड़ देता है, जिससे हमारी मोटर कभी भी क्या होती है, ऑफ हो जाती है। तो उसी की सेफ्टी के लिए हमने यहाँ पर इस वाली एनवीसी को अलग से सप्लाई के समांतर में कनेक्ट कर दिया है, जिसके कारण क्या होगा, इसमें एक प्रॉपर मैग्नेट बनता है, जिससे हमारी मोटर अच्छी प्रकार से कंट्रोलिंग आर्म को होल्ड करे रहता है। अब देखिए यहाँ पर इस जो हमने इस वायर का लूपिंग कर रखा है, इस वायर को हम कनेक्ट इसलिए करते हैं क्योंकि जो हमारी एनवीसी है, जब ये स्टेट हमारा इस कंडीशन में जाएगा तो उसे यहाँ से सीधे क्या मिल जाता है, पॉजिटिव मिल जाता है, और यहाँ पर से उसको इस रेजिस्टेंस के द्वारा नेगेटिव सीधे मिलता है। इस प्रकार हमारा जो एनवीसी है वो सप्लाई के सीधे पैरेलल में आता है और सीधे पैरेलल में आने के कारण इसमें अच्छा मैग्नेट बनता है। अब इसके अब इस एनवीसी के इस पॉइंट से हम कनेक्ट करेंगे इसकी फील्ड वाइंडिंग को। तो फील्ड वाइंडिंग कनेक्ट करने के लिए एनवीसी के इनपुट से ही हम एक पॉइंट को उठाते हैं और इस वायर को हम अपने शंट फील्ड वाइंडिंग के इनपुट से कनेक्ट करते हैं और इस शंट फील्ड वाइंडिंग का जो आउटपुट कनेक्शन होगा उसे हम कहाँ करते हैं, नेगेटिव सप्लाई के साथ। और यहाँ पर इन तीनों को हमने क्या कर रखा है, लूपिंग कर रखी है नेगेटिव वायर की। अब देखेंगे हम हमारा ये OLC यानी कि ओवरलोड कॉयल किस प्रकार काम करती है। तो इस कंडीशन में होता क्या है, देखो जो हमारी एनवीसी होती है इसे शॉर्ट करते हैं ये वाले पॉइंट। तो इस पॉइंट में क्या होगा, जब इसमें चुंबक बनेगा ज़्यादा यानी कि करंट, जब हमारी जब हमारे OLC coil में अधिक मात्रा में करंट फ्लो करती है तो इसका मैग्नेट शक्तिशाली बनता है और वो इस स्टड को क्या करेगा, अपनी ओर खींचता है। जिस कारण देखिए यहाँ पर ये पॉइंट हमारा इन दोनों वायर को आपस में शॉर्ट कर देगा और ये वायर हमारा देखो एक एनवीसी का आउटपुट से लिया गया है और एक एनवीसी के इनपुट से लिया गया है। तो इस प्रकार ये एनवीसी के इनपुट और आउटपुट वायर को आपस में क्या कर देगा, शॉर्ट कर देगा। देखिए ऊपर से इस वायर को क्या मिल रहा है, पॉजिटिव मिल रहा है, जो इस प्रकार से यहाँ से सप्लाई इसको मिलती है। और नीचे से इसको क्या मिल रहा है, देखो यहाँ से इस वाले पॉइंट से इसको मिलता है, यहाँ पर नेगेटिव मिलता है। हमने क्या कर रखा है, इस एनवीसी के नेगेटिव पॉइंट और पॉजिटिव पॉइंट को ये वाला स्टड हमारा इसको ऊपर करने पर क्या कर देगा, दोनों को शॉर्ट कर देगा। उस कंडीशन में क्या होता है, जो हमारे एनवीसी का चुंबक है, मैग्नेट है, वो खत्म हो जाता है और हमारे कंट्रोलिंग आर्म को छोड़ देता है, इस कनेक्टिंग आर्म को। उससे क्या होगा, हमारी मोटर जलने से क्या होती है, बच जाती है ओवरलोड करंट की कंडीशन में। तो इसके हम आप क्या करेंगे, इस स्टार्टर को खोलते हैं और एक एक करके चेक करेंगे कि हमने स्टार्टर क्यों लगाया है। अब देखिए स्टार्टर लगाने का सबसे ज़्यादा फायदा क्या होता है, हमें अपने जो आर्मेचर वाइंडिंग होती है इसका रेजिस्टेंस बहुत कम होता है, जिसके कारण हमारी डीसी मोटरें बहुत ज़्यादा करंट लेती है स्टार्टिंग में। तो आर्मेचर के रेजिस्टेंस को बढ़ाकर हम इसके स्टार्टिंग करंट को कम करते हैं। तो यहाँ पर हमारा मेन उद्देश्य क्या होता है, डीसी मोटर के आर्मेचर की करंट को कम करना। आर्मेचर हमारा स्टार्टिंग में ज़्यादा करंट ले रहा था, कितना करंट लेता है, लगभग तीन से पाँच गुना करंट लेता है अपने फुल लोड करंट का। इस करंट से बचने के लिए हमने यहाँ पर आर्मेचर के सीरीज में देखिए इस प्रकार हम क्या करते हैं, रेजिस्टेंस का प्रयोग करते हैं, जिससे हमारा आर्मेचर क्या होगा, करंट कम लेगा और हमारी स्टार्टिंग करंट क्या होगी, बच जाती है। अब इसकी हम एक बार ऑपरेटिंग कंडीशन देखेंगे, जिस कंडीशन में ये कार्य करता है।
तो उस कंडीशन में देखो क्या हो रहा है, यहाँ से हमारी पॉजिटिव वायर की सप्लाई इस एमसीबी को ऑन करने के बाद कहाँ चली जाती है, इस वायर में चली जाती है, जो इस प्रकार होते हुए इस ओवरलोड कॉयल के बाद यहाँ पहुँचती है और इस कॉयल के बाद ये ऑफ कंडीशन में होता है। अब जब इसे हम स्टार्ट करते हैं तो अपने कनेक्टिंग आर्म को हम स्टार नंबर सेकंड के साथ कनेक्ट करते हैं। अब देखिए उस कंडीशन में क्या होता है, यहाँ पर से हमारा सीधे सप्लाई कहाँ पहुँच जाती है, एनवीसी में, और यहाँ से इसे क्या मिल रहा होता है, देखो नीचे से नेगेटिव मिल रहा होता है। उस कंडीशन में हमारी एनवीसी में पूरा मैग्नेट बनके तैयार हो जाता है। अब उसके बाद कनेक्टिंग आर्म को इस पॉइंट पर होने के बाद हमारी सप्लाई एक इस रेजिस्टेंस से होते हुए फिर इसके बाद इसमें होते हुए इस प्रकार इन रेजिस्टेंस में होते हुए कहाँ पहुँचती है, वो हमारे आर्मेचर वाइंडिंग में। अब देखिए अगर करंट इतने रेजिस्टेंस से होके गुजरेगी तो करंट हमारी क्या हो जाएगी, यहाँ पहुँचने तक कम हो जाएगी। देखिए जब हमारा ये कनेक्टिंग आर्म सेकंड पोजीशन में रहेगा, स्टार नंबर सेकंड में, तो इस प्रकार करंट फ्लो होते हुए आएगी हमारी कहाँ पर, आर्मेचर वाइंडिंग में। तो आर्मेचर वाइंडिंग में रेजिस्टेंस ऐड करने से इसकी करंट कम हो जाती है, जिसके कारण हम स्टार्टिंग करंट से क्या हो सकते हैं, बच सकते हैं। अब देखिए जब हमारे कनेक्टिंग आर्म को घुमा के हम कहाँ लाते हैं, सेवन नंबर के स्टड में, तो उस कंडीशन में ये हमारा कनेक्टिंग आर्म इन पॉइंटों में क्या होता है, चिपक जाता है और हमारी मोटर उस कंडीशन में 75% स्पीड भी पकड़ लेती है। तो 75% स्पीड पकड़ने के बाद हमारी मोटर फिर कम करंट लेती है और जिस कंडीशन में क्या होता है, हमारी मोटर अच्छी प्रकार से रन करता है। अब देखिए हम यहाँ पर सेकंड कंडीशन देख रहे हैं। पहले कंडीशन में हमने क्या किया, आर्मेचर के सीरीज में हमने रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिए हैं, जिसके कारण इसकी करंट कम हो चुकी है। अब दूसरी कंडीशन देखते हैं कि हमारी मोटर 75% स्पीड पकड़ने के बाद करंट कम क्यों ले रही है। तो सबसे बड़ा पॉइंट यहाँ पर यही बनता है कि जब हमारी मोटर 75% स्पीड पकड़ लेती है तो इसकी करंट आखिर कम कैसे हो जाती है। तो इसको समझने के लिए हम देखते हैं इस फॉर्मूले को। देखो डीसी मोटर में ये फॉर्मूला होता है बैक ईएमएफ बराबर जेड फाइव एन अपॉन सिक्सटी और इंटू पी अपॉन ए। देखो स्टार्टिंग में हमारी मोटर की स्पीड क्या होती है, जीरो होती है। जिस कंडीशन में हमारा बैक ईएमएफ भी क्या होता है, शून्य होता है। अगर हमारा बैक ईएमएफ शून्य होगा तो उस कंडीशन में क्या होगा, हमारी मोटर बहुत अधिक मात्रा में करंट लेगी। और उस करंट को बचने के लिए हमने फिर क्या किया, देखो इस प्रकार रेजिस्टेंस ऐड किए हैं और जब तक ये रेजिस्टेंस में हमारा ये कनेक्टिंग आर्म यहाँ तक पहुँचता है उस कंडीशन में हमारी मोटर की कितनी स्पीड कितनी हो जाती है, फुल लोड स्पीड का 75% पकड़ लेता है। और 75% जब स्पीड हमारी मोटर पकड़ लेती है उस कंडीशन में हमारा क्या होता है, बैक ईएमएफ भी क्या हो जाता है, बन के तैयार हो जाता है और हमारी मोटर की करंट क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो दोनों कंडीशन में हमको यहाँ पर क्या मिलता है, फायदा मिलता है सर, जिसके कारण हमारी डीसी मोटर क्या करती है, स्टार्टिंग में बहुत कम करंट लेती है और इन स्टार्टरों की सहायता से हम इसको क्या कर सकते हैं, चला सकते हैं और इसकी स्टार्टिंग करंट को कम कर सकते हैं स्टार्टर की मदद से। अब हम इस स्टार्टर को खोलेंगे यहाँ पर और फिर इसके क्या करेंगे, कनेक्शन करेंगे। कनेक्शन करने के बाद हम डीसी यहाँ पर शंट मोटर और कंपाउंड मोटर को इस स्टार्टर की सहायता से क्या कराएंगे, रन कराएंगे।